नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं News Today. दोस्तों, आज की बहुत बड़ी खबर आ रही है। आज 18 फरवरी हो गया है, सोमवार है और आज से विधानसभा का सत्र शुरू हो गया है, जिसमें लेखानुदान लाया जाएगा। दोस्तों, सभी वर्ग को साधने की इसमें कोशिश की जाएगी, क्योंकि आज पेश होगा नवासी हजार करोड़ रुपए का लेखानुदान। इसमें कर्मचारी, किसान और युवा यानी सभी के लिए कुछ ना कुछ रहेगा, यानी सभी वर्ग को साधने के लिए रहेगा। तो मध्य प्रदेश के सभी लोग इस वीडियो को जरूर पूरा देखें, क्योंकि आपको इसमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। और उसके बाद जैसे ही सत्र खत्म होगा तो किस वर्ग को क्या मिला है पूरी जानकारी आपको News Today पर मिलेगी। इसलिए आप News Today से अभी से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके अपनी मांग, सुझाव, विचार नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो चलिए पूरी न्यूज जान लेते हैं। Let's go. Congress सरकार का पहला बजट यानी लेखा अनुदान सोमवार यानी आज विधानसभा में पेश होगा। यह लेखा अनुदान करीब नवासी हजार करोड़ रुपए का होगा। वित्त मंत्री तरुण भानोट अगले वित्तीय वर्ष के शुरुआती चार महीनों का खर्च चलाने के लिए यह लेखा अनुदान पेश करेंगे। सूत्रों के मुताबिक इसमें सबसे ज़्यादा बजट किसानों के लिए दिया जाएगा। इसके अलावा युवाओं और कर्मचारियों के लिए भी कुछ जरूरी प्रावधान संभावित हैं। इसके साथ ही सोमवार को तीसरा अनुपूरक बजट भी पेश किया जाना है, जो करीब चार हजार करोड़ रुपए का होगा। लेखा अनुदान क्यों? वित्त विभाग के अधिकारियों के मुताबिक लोकसभा चुनाव की वजह से राज्य सरकार वार्षिक बजट पेश नहीं कर रही है। इस कारण लेखा अनुदान लाया जा रहा है। इससे आशा यह है कि सरकार अगले कुछ महीनों के लिए बजट से पैसे उधार ले रही है। जब बजट पेश होगा तो लेखा अनुदान की राशि कम कर दी जाएगी। केंद्र सरकार ने भी अंतरिम बजट पेश किया है। लोकसभा चुनाव के बाद मानसून सत्र में पूर्ण बजट पेश किया जाएगा। चुनाव पर नजर। राज्य सरकार भले लेखानुदान लेकर आ रही है, लेकिन नजर लोकसभा चुनाव पर रहेगी। सरकार किसानों की कर्ज माफी, युवाओं को रोजगार, सामाजिक न्याय पेंशन बढ़ाने का फैसला पहले ही कर चुकी है। बजट में इसके लिए प्रावधान किया जाएगा। पहले ही बुरे आर्थिक दौर से गुजर रही राज्य सरकार की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। पंद्रहवां वित्त आयोग राज्य के कर्ज लेने की समीक्षा घटाने का काम कर रहा है। आयोग राज्य के कुल जीडीपी के ढाई प्रतिशत तक कर्ज लेने के प्रावधान करने पर विचार कर रहा है। यदि ऐसा होता है तो राज्य सरकार के कर्ज लेने की सीमा आठ हजार करोड़ रुपए कम हो सकती है। वित्तीय नियंत्रण एवं बजट प्रबंधन यानी F R V M act के तहत अभी मध्य प्रदेश सरकार कुल जीडीपी का साढ़े तीन प्रतिशत तक बाजार से कर्ज ले सकती है। राज्य की जीडीपी अभी लगभग आठ लाख करोड़ रुपए है। इस लिहाज में से सरकार अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए कर्ज ले सकती है। कर्ज लेने की सीमा ढाई प्रतिशत की जाती है तो कर्ज लेने की सीमा बीस हजार करोड़ रह जाएगी। इसलिए सरकार इसी में चाह रही है सबको थोड़ा थोड़ा मिले। तो किसानों के लिए कर्ज माफी के लिए सबसे बड़ा बजट प्रावधान होगा। राज्य सरकार को लोकसभा चुनाव से पहले ज़्यादा से ज़्यादा किसानों का कर्ज माफ करना है। इस वित्तीय वर्ष के लिए दूसरे अनुपूरक बजट में कर्ज माफी के लिए पाँच हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था। बाकी पैसा तीसरे अनुपूरक और लेखानुदान में दिए जाने की संभावना। वहीं युवाओं के लिए 26 जनवरी को मुख्यमंत्री कमलनाथ ने युवा स्वाभिमान योजना के जरिए शहरी गरीब बेरोजगारों को रोजगार देने की घोषणा की थी। तीसरे अनुपूरक बजट में लेखानुदान में इसके लिए प्रावधान होगा। साल भर में इस योजना पर एक हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे। लोकसभा चुनाव के लिए युवाओं को लुभाने की यही योजना महत्वपूर्ण होगी। वहीं पेंशनर्स के लिए करीब 40 लाख लोगों की सामाजिक न्याय पेंशन छह सौ रुपये महीना करने की घोषणा सरकार पहले ही कर चुकी है। राज्य सरकार लेखानुदान में इसके लिए बड़ा बजट प्रावधान करेगी। इससे कल्याणी दिव्यांगों और बुजुर्गों की पेंशन बढ़ेगी। वहीं कर्मचारियों की बात करें तो इनके लिए कोई बिना बजट वाली घोषणा हो सकती है। साथ ही लोकसभा चुनाव को देखते हुए जुलाई 2018 से मिलने वाला दो प्रतिशत ज़्यादा डीए देने की घोषणा भी हो सकती है। इसे लेकर कर्मचारियों में नाराजगी भी है। इसके लिए एक हजार करोड़ रुपए का प्रावधान होगा। मजदूरों के लिए संबल योजना के तहत दो सौ रुपये महीने के फ्लैट रेट पर बिजली पाने वाले को सरकार अब सौ रुपये महीने के रेट पर बिजली दे रही है। इसके अलावा किसानों के लिए दस हॉर्स पावर तक के पंप और सात सौ रुपये प्रति हॉर्स पावर देने का फैसला किया गया है। इसका प्रावधान भी लेखानुदान में होगा। विधानसभा सत्र में चार दिन में तीन बैठकें होंगी। पंद्रहवीं विधानसभा का दूसरा सत्र सोमवार यानी आज से शुरू होने जा रहा है। चार दिन सत्र में तीन बैठकें होंगी। सत्र में दो हज़ार अठारह उन्नीस तृतीय अनुपूरक विनियोग विधेयक और लेखानुदान प्रस्ताव पेश किया जाएगा। तीन दिन की बैठक में विधायकों ने प्रश्नकाल के जरिए सात सौ सत्ताईस सवाल किए हैं। इनमें से 309 प्रश्न पहली बार के विधायकों ने किए हैं। वहीं एक सौ सड़सठ ध्यानाकर्षण, आठ स्थगन प्रस्ताव, चौंसठ शून्यकाल और तीन याचिकाएं चर्चा के लिए विधानसभा में दी हैं। कमलनाथ रतलाम से करेंगे कर्ज माफी की शुरुआत। 22 फरवरी से किसानों के खातों में जय किसान फसल ऋण मुक्ति योजना यानी कर्ज माफी की राशि पहुंचने लगेगी। इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री कमलनाथ रतलाम से करेंगे। 25 फरवरी से 1 मार्च तक तीन सौ तिरासी ग्रामीण तहसीलों में किसान सम्मेलन आयोजित किए जाएंगे, जिसमें जिन किसानों का कर्ज माफ होगा उन्हें ताम्रपत्र और फसल ऋण माफी पत्र बांटे जाएंगे। तो साथियों, विधानसभा का यह सत्र सबके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें लेखानुदान बजट में किसके लिए क्या रखा जाएगा तो इसकी जानकारी आपको News Today पर मिलेगी। इसलिए आप जुड़े रहें News Today से, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने विचार स्वयं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।